Hello friends, welcome back to my YouTube channel Aadvi creative garden. तो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज का मेरा वीडियो kaner के plant पर है। तो सबसे पहले आप मेरा kaner का plant देखिए। ये plant मेरा गर्मी के टाइम पर बहुत ही अच्छे से हैवी ब्लूमिंग करता है। तो इस समय इसमें काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है। तो मुझे लगा इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए और आपके साथ शेयर करना चाहिए। तो kaner के plant की देखभाल कैसे करें सर्दियों में और गर्मी के टाइम में कैसे देखभाल करें, और एक magical tip trick जिससे कि आपका जो plant है वो और भी ज़्यादा बड़े flower देगा, तो उसके लिए वो ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो शुरू करते वीडियो। तो आप देख सकते हैं इसमें इस समय कितने ज़्यादा क्वांटिटी में बड्स आए हुए हैं और फ्लावर्स आए हुए हैं। तो मैं आपको पूरा plant अपना दिखाती हूँ। मेरा plant एक पॉट में लगा है, गमले में लगा हुआ है और इस समय ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और डेली मैं इसमें से काफ़ी फ्लावरिंग मॉर्निंग में तोड़ती हूँ पूजा करने के लिए। और फिर भी इस समय भी देखिए काफ़ी फ्लावरिंग फ्लावर्स लगे हुए हैं, कितने ज़्यादा क्वांटिटी। मेरे पास दो plant है, तो ये मेरा दूसरा plant है kaner का, सेम कलर का ही है। तो आप देख सकते हैं इसमें भी काफ़ी बड़ा हो चुका है ये भी, और इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में flower आए हुए हैं, बड्स आए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों। तो आप ठंड के टाइम में इसकी नवंबर से दिसंबर के बीच आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या आपके पास गोबर खाद है वो डाल सकते हैं। और मैं महीने में एक बार इसमें गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट जो भी मेरे पास अवेलेबल होता है वो मैं डालती हूँ। और साथ ही मैं इसमें सरसों की खली जो कि मैं एक रात भिगो कर पानी में रखती हूँ और उसका पानी मैं इसमें देती हूँ। तो उसका रिज़ल्ट आप सबके सामने है कि देखिए कितनी अच्छी क्वांटिटी में बड्स आए हैं और फ्लावरिंग हो, फ्लावरिंग हो रही है। सेम ट्रिक मैं सभी ज़्यादातर flower वाले plant में यही ट्रिक अपनाती हूँ। और जो magical trick है वो मैं आपको बताती हूँ, आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले तो आपके गमले की मिट्टी गीली होनी चाहिए, क्योंकि गर्मी के टाइम पर अगर plant की मिट्टी सूखी रहेगी तो आपका plant मुरझा जाएगा और flower भी उतने अच्छे से उसकी जो साइज़ होगा वो नहीं होगा और धीरे-धीरे flower और बड्स आना कम हो जाएँगे। तो मिट्टी हमेशा ही इसकी गीली रखिए, रोज़ वाटरिंग करिए गर्मी के टाइम पर। और इसी के बगल में मेरा मधुमालती का plant है, तो उसके एक जो बेल है इस पर आ गई है। तो magical trick ये है कि आपके पास अकेले के छिलके होंगे या आपके पास कोई भी केला आपका ख़राब हो गया है तो उसे आपको अपने plant में एक जड़ से थोड़ी सी दूर पे गड्ढा करना है और उसमें ये जो आपका केला केले का छिलका या केला जो ख़राब हो चुका है उससे मिट्टी में दबा देना है। और इसी तरह आपको ये दोनों केले जो मेरे पास थे ये ख़राब हो चुके थे तो मैं इन्हें दबा देती हूँ। और आप यकीन मानिए बहुत ही magical trick है। अगर आपके फ्लावर का साइज़ छोटा हो रहा है, आपके प्लांट में जो फ्लावर आ रहे हैं उसका साइज़, तो हफ्ते भर के अंदर, एक हफ्ते में ये ट्रिक आप अपनाइए और ख़ुद देखिए एक हफ्ते में आपके जो प्लांट में फ्लावर होंगे उनका साइज़ बड़ा हो जाएगा। और साथ ही साथ इसमें वाटरिंग करना मत भूलें, वाटरिंग भी आप इसमें बहुत अच्छे से करिए, तभी आपका जो प्लांट है वो अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और ये देखिए मेरा फ्लावर, मेरा जो ये प्लांट है ये काफ़ी बड़ा हो चुका है और हर साल इसमें काफ़ी फ्लावर्स आते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ अपना पूरा प्लांट। ये ट्रिक आप भी अपने प्लांट पे फॉलो कर सकते हैं और रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है इसमें। और मेरे पास दो प्लांट है तो मैं आपके साथ दूसरा प्लांट भी शेयर कर रही हूँ, तो उसमें भी हैवी फ्लावरिंग हो रही है। तो ये ये मेरा पुराना है और वो वाला मैंने अभी दो साल पहले लगाया है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी दूसरा प्लांट। ये मेरा पुराना प्लांट है और ये मेरा नया प्लांट है। इसमें भी देखिए इसकी ग्रोथ बहुत बड़ा है और इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा प्लांट मेरा, ये भी सेम पॉट में लगा है, जितना बड़ा वो पॉट है उतना ही बड़ा ये पॉट है। और इसमें भी देखिए कितने अच्छे से हैवी फ्लावरिंग हो रही है। ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जो नए व्यूअर्स हैं, जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसके लिए आप BELL ICON पर भी क्लिक करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अप, आप ये टिप्स फॉलो करिए और मुझे मेरे साथ अपने रिज़ल्ट शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।